कि एंड एके हमारे नेता के रूप में मने निरंदर मोदी जी से हम निवेदन करेंगे कि वो हम सब लोगों को भारत के अवजुल भमिश्य के लिए संभोदन फिर्दान करें हम सब लोग करतल जोनी से माने प्रदान मंतरी जी का अभी लंतनों स्वागत करें भारत माता की, भारत माता की, मैं सबसे पहले तो, इस सभागराह में उपस्तित, एंडिये घटक दलों के सभी नेतागान, नव निर्वाचित सभी साउसदगान, और हमारे राजसभा के भी साउसदगान, आप सबका रदे से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता है। मरी ने खुसी के बात है कि इतने बड़े समू को आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है। जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं, वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं। लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने दिन रात परिशम किया है। ने उन्होंने दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में है। हर दल के कारकरताने जो पुरुशार्थ किया है, परिशम किया है। मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटरल होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ। साथ्यों मेरा बहुत सवभाग्य है के इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथ्यों ने सर्वसम्मत्य से चून करके मुझे एक नया दाहित्व दिया है। और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। गर्ति के जीवन में एक मैं जवाबदारी का एसास करता हूँ। जब 2019 मैं इस सदर में मैं बोल रहा था। आप समने मुझे नेता के रूप में चुना था। और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास। आज जब आप मुझे फिर से एक बार यह दाईत को देते हैं इसका मतलब है कि कि हम दोनों के बीच हम अपस में विश्वास का सेतु इतनों मजबूत है। यह अतूट रिस्ता विश्वास की मजबूत धरातल पर है। और यह सबसे बड़ी पूंजी होता है। और इसलिए यह पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है। और आप सब के प्रति जीतना धन्यवाद करूं उतना कम है। साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्चा करते हैं। साथ उनको शूप नहीं करता होगा। लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए। कि NDA आदेश में बाइस राज्यों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मोका थी। हमारा यह एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है। जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है। उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाय है। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि थोड़ी नजर करें हमारे देश में दस ऐसे राज्यों जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रूप से है। निरनायक रुप से है। जहां इस अबादी आदिवासी की ज़्यादा है। ऐसे दस राज्यों में से हैं। सात राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है। सात्यों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संविधान को समर्पित है। और देश में चाहे हमारा गोवा हो यह हमारा नॉर्फिस्ट हो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन देते हैं। आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला। साथियों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीती के इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीती में गटवंदन के इतिहास में। प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है जीतना की एंडिये हुआ है। और ये गटवंदन का विजय है। हमने बहुमत हासिल किया है। और मैं कई बार कह चुका हूँ शब्द अलग होंगे लेकि मेरे भाव उसमें एक सातत्य है। सरकार चलाने के लिए बहुमत आवशक है। लोकतंत्र का वही एक सिध्धान्द है। लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है। और मैं आदेश वास्यों को यहां से विश्वात दिलाना चाहता हूँ। कि आपने जिस प्रकार के हमें बहुमत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है। यह हम सब का दाईत को हैं कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे। और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोडेंगे। साथियों, NDA को करीब करीब तीन दसक हो चुके हैं। अधिके 75 साल में तीन दसक NDA यह सामान्य घटना नहीं है। विविजता से भरे हुए अपनी लोकतांत्रिक और सामाजी ग्रचना के बीच हुए। यह तीन दसक की आत्रा एक बहुत बड़ी मजमूती का संदेश देती है। और मैं आज बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि कसी एक समय वो था कि संगठन के कारकरता के रूप में इस एलाइंस का हिस्सा था, व्यवस्ताओं से जुड़ा रहता था और आज सदन में बैठ करके आपके साथ काम करते करते, मेरा भी नाता इसे तीस साल ना का रहा है। और मैं कह सकता हूँ, हकीकोंतों के और तत्थों के अधार पर कह सकता हूँ, यह सबसे सफल एलाइंस है। हम गर्व से कह तक ने हैं, कि पांच साल का टर्म होता है, इस एलाइंस ने तीस साल में से पांच-पांच साल के तीन टर्म सफलता पुर्वक पार किये हैं, और एलाइंस चोथे टर्म में एंटर कर रहा है। साथियों, इस बात को जो राजलिती के विशेशग्य है, अगर मुक्त मन से, मुक्त मन शब्द बहुत महत्पका है, बेश सोचेंगे, तो पाएंगे, कि एंडिये, कि सत्ता प्राप्त करने का, या सरकार चलाने का, कुछ दलों का जमावडा नहीं है, ये, राष्ट्र पथम की मूल भावना से, नेशन फर्ट्स टेपर्टी कमिटेड, वैसा ये समू है, और तीस साल का लंबा कालखन, शुरू में साइज एसेंबल हुआ होगा, लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राजनितिक व्यवस्था में, एक और्गेनिक अलाइंस है, और ये मुल्या, स्रदेय टल्वेहरी बाजपाई, श्री प्रकास सिंग्जी बादल, श्री बारताप ठाकरे, श्री जॉर्ज फरनाडीच, श्री शरद्यादव, अंगिनत नाम में कह सकता हूँ, इन लोगों ने जिस बीश को बोया था, वो आज भारत की जनता ने बिश्वास का स्विंचन करकर के, उस बीश को बट बुख्ष बना दिया है, और हम सब के पास, ऐसे महान नेताओं की विरासत है, और हमें इसका गर्व है, बिते दस वर्षों में हमने, एंडिये की उसी विरासत, उसी मुल्यों को लेकर के, निरंतर आगे बढ़ने का, और देश को आगे बढ़ाने का प्रयास किया है, जैसे मैंने कहां, मुक्त मन से, राजनीती के विशलसा करेंगे, तो देखेंगे, कि एंडिये का जो लोग दिखते हैं न, उसमें common चीज नजर आती हैं, और वो है good governance, इन सबने, अपने अपने समय में, अपने अपने कारकाल में, जब जब जहां सेवा करने का मूका मिला है, गुड गवर्नन्स इस देश को दिया है, और इस प्रकार से, एंडिये एक प्रकार से, एंडिये कहते ही, गुड गवर्नन्स यह अपने आप परियावाची बन जाता है, साध्यों, हम लोगों के सभी के कारकाल में, जब गुजरात में रहू हो, रहा हूँ, या बाबु हमारे आंदर में रहे हो, या नितिजिने बिहार के लिए भरपुर सेवा की हो, हम सब के अंदर केंद्र बिंदु में, गरीब का कल्यां केंद्रस्त रहा है, और, देश ने, एंडिये के, गरीब कल्यां के, गुड गवर्नन्स के, दस साल को देखा है, इतना नहीं है, मैं कह सकता हूँ, देश ने से जिया है, जनता जनारण ने, सरकार क्या होती है, सरकार क्यों होती है, सरकार किसके लिए होती है, सरकार कैसे काम करती है, इसको पहली बार अनुभव किया है, वर्ना, जनता और सरकारों के बीच में, एक खाई की व्यवस्था ही बनी हुई थी, हमने उसको पाट दिया है, हमने, सबका प्रयास का मंत्र, देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए, चरितार्थ करके देखा है, साथियों, एंडिये सरकार में हम, अगले दस साल में, मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ, अगले दस साल में, गुट गवर्णन्स, विकास, नाहरीकों के जीवन में, क्वालिटी अफ्लाइब, और मेरा व्यक्तिक अदुरुप से एक बहुत बड़ा ड्रीम है, मैं लोग तंत्र की समरुद्धी को जब सोचता हूँ, तो मैं चाहता हूँ, कि सामान्य मानवी के जीवन में से, और खास करके, मध्यमबर, उच्च मध्यमबर कर, उनके जीवन में से, सरकार की दखल जितनी कम हो, उतनी लोग तंत्र की मजबूती है, और आज के टेक्नलोजी के यूग में, बहुत आसानी से हम, वरना एक दिन में दस काम हो, तो दस अलग अलगो सारी चीज़े मांगेगे, हम बड़लाब चाहते हैं, गुड गवर्नस का ये भी एक महत्वकून पहलू है, नेकि हम विकास का नया अध्याय लिखेंगे, गुड गवर्नस का नया अध्याय लिखेंगे, जनता जरारदन की भागीदारी का नया अध्याय लिखेंगे, और सम मिलकर के विख्षिद भारत के सपने को साकार करके रहेंगे साथ वे एंडी एक मैं और मैं अगर विस्तार से कहूं तो सदन मैं किसी भी दल का कोई भी जड़ प्रतिनीदी होगा मेरे लिए सब बराबर है जब मैं सबता प्रयास की बात करता हूँ तो मैं सदन में भी चाहिए वो लोग सभा हो या राच सभा हो हमारे लिए सब बराबर है और यही एक भाव है जिसके कारण तीस साथ से एंडी अलाइंस मजबूती के साथ आगे बढ़ा है अपना प्रया कुछ नहीं है सब को गले लगाने में हमें कभी कोई कमी नहीं रखिये हैं उसी का प्रणाब है कि जनता का विश्वास भी जीत पाते हैं साथियों हमने दो हजार चोवी समय जिस टीम भावना से काम किया है और ग्रास्रूट लेवल पर किया है सिर्फ फोटो आप किर्दान ने तक मिल करके हाथ हिलाएं और तुम तुमारे रस्ते में मेरे रस्ते सा नहीं ग्रास्रूट लेवल तक सबने मिल करके यह जो काम किया है और उसी ने हमें और्गेनिक अलाइंस का सामर्थ दिया एक दुसरे का सहयोग किया है हर किसी ने यही सोजा जहां कम वहां हम अगर तो कम ही है तो मैं आओंगा मैं मैंनत करूंगा लेकिन तुम्हें कमी नहीं रहने दुगा जहां कम वहां हम यह हर कारकरता ने जीकर के दिखाया है और तभी तो जीत आती है साथियों कभी-कभी मैं कह सकता हूँ कि हमारा दस साल का अनुभव है भारत के हर खेत्र का और भारत के हर नागरिक का जो एस्पिरेशन्स है रीजनल एस्पिरेशन्स है बे और नेशनल एस्पिरेशन्स इसका एक अतूट नाता होना चाहिए इसके बीच में हवा तक गुजर न सके इतना जुड़ा होना चाहिए तब देश आगे परता है साथियो कि सुनाओ मैं मैं कुछ उलेग जुरू करना चाहूँगा जो मेरी नजरी से मेरे देखा है दक्षिर भारत में एंडिये ने एक नई राजनीती की नीव मजबूत की है अब देखे काना टकाएं टेलंग रहा अब यह भी तो इनकी सरकारे बने थी लेकिन पल भर में ही लोगों का विश्वास तूट गया प्रहम से लोग बार आ गए और एंडिये को गले लगाद गया करनाटक और तेलंग ना में दोनों जगाद साथियो तमिल नाडू मैं तमिल नाडू की टीम को भी बढ़ाई देना चाहूँगा और वहां हमारा एंडिये समूब बहुत बड़ा भी है और कईयों को पता था कि हम एक साथे सीट नहीं लड़ा पाएंगे लेकिन इस लड़ाई में हम साफ रहेंगे और मैंने बहुत से एंडिये के साथी तमिल नाडू में ऐसे हैं कि जिनका कोई उमिदवार नहीं था लेकिन जंडे को उचा रखने के लिए उजी जान से जुटे थे और इसलिए आज तमिल नाडू में भले हम सीट नहीं जित पाएं लेकिन जिस तेजी से एंडिये का वोटशेर बढ़ा है वो साफ साफ संदेद दे रहा है कल में क्याल लिखा हुआ है साथ यो पूड़ी शेरी हो केरला केरला है हमारे सेंकडों काड़करताओं के बलिदान को है UDFO या LDFO शायद हंदुस्तान के राजनीतिक जीवन में है इतना जुल्म एक विचार धारा को लेकर के जीने वालोगों पर हुआ होगा तो सिर्फ मैं कह सकता हूँ केरल में हुआ है जम्मू केश्वीर से भी जादा हुआ है उसके बावजुद भी सामने कहीं विजय नजर नहीं आता था उन्होंने परिश्म की पराकास्था में कभी पीछे नहीं रहे पीडियां खपा दी पीडियां खपा दी और आज पहली बार सांसद में केरल से हमारा प्रतिनी दिफ बन क्या है साथियों अरुनाचल में हमने लगातार हमारी सरकार बनती रही है और भारी समर्थन से बनती है सिक्किम में भी हमारे एंडिया की सरकार करीब परी क्लीश्विप के साथ अरुनाचल क्लीश्विप आंद्र मैं अब बाबु को पूछ रहा था बोले हिस्टोरी के लिए सबसे हाइस गुत्री है अरे जो यहां बिखता है नहीं पवन यह पवन नहीं आंद्री है आंद्र ने इतना बड़ा हमारे प्रतिक जन्मत दिया है हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानवी की विकास की जीजी विशा है उसका प्रतिमी मैं है और महाप्रभु जगनार और मैंने अनुभव किया हमेशा मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर के नेक रूप होते हैं लेकिन जब मैं भगवान महाप्रभु जगनार जी को याद करता हूँ तो मैं हमेशा मानता हूँ ये गरीबों के देवता है और वहाँ जो क्रांती रूप पननाम आया है मैं इसे एक रिवोलुशन देख रहा हूँ और मैं इसके साथ कह सकता हूँ कि विख्शिद भारत का हमारा जो सपना है आने वाले पचीस वर्थ पहले मैंने दस साल कहा था या मैं पचीस साल कह रहा हूँ आने वाले पचीस सांग महाप्रभु जगनार जी की कृपा से उड़ी सांग देश की विकास जात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा साथियों हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे मैं तो अपने काम में कुछ व्यस्तर था बाद में फॉन फिन आरा चुरू हो गए तो मैंने किसी को पूछा यार ये तो ठीक है आकड़े मागड़े तो मुझे ये बताओ कि इवियम जिंदा है कि मर गया क्योंकि ये लोग ताइ करके बैठे जे कि भारत के लोगतंत्रों और लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए और लगा सार इवियम को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साइदी इस बार वो इवियम की अर्थी निक्याश जुलूस नेका लेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए इवियम ने उनको चुप कर दिया यह ताकत है भारत के लोगता की यह ताकत है भारत की निस्पता की यह भारत है भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की चुनावायों की और मैं मानता हूं कि यह आशा करता हूँ कि पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं शुराई देगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआत करीगे लेकिन के सुतरे के सब्बाव नहीं बहुत कावब है आप देखिए चुनाओ के समय में ने पहली बार देगा साइद हर तीसरे दिन इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आये इसके लिए सुप्रीम कौड के दरवाजे खट-खट आये गए पांटी पांटी के अप्लिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक जिन का भरो भार अभिस्वास हैसे लोग सुप्रीम कौड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रयास करते रहे और चुनाओ आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पीक अबरस में यहने कितनी निराशा लेकर के यह लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाओ के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बड़नाम कर ले यह शड़ियंतर का हिस्सा था दोस्तों और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा साथियों इंडी गड़वन्दन वाले जब इवी इनका विरोग करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाओ के रूप में नहीं देख रहा हूं मैं मानता हूँ इस लोग मन्स से पिछली शताबनी के सोच वाले लोग है तेकनलोजी को हम महत्व न समतने हैं तेकनलोजी स्विकार करने को त्यार है और यह सिरफ इवी इम में दिखाई दिया ऐसा ने यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा हाँ कि हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांचेक्शन करें जब फिंटक के दुनिया में आज उदुस्तान का नाम हो गया मानने को त्यार ने आधार आज देश के पहचान बना है मैं तो देख रहा हूं कि मुझे कई देश कहते हैं कि हमें आधार के पद्ददी से आगे बढ़ना है आप कैसे मदद कर सकते हैं उस आधार को रोकनेक लिए सुप्रेमी कौट में बार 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 जाकर परिशान्य पता है याने मूलत हग ये प्रगतिर के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेक्नोलोजी के विरोधी, इंडी अलाइंस हमने देखा है, साथियो इस देश के लिए ये भी चिंता का विशह है, कि विश्व में भारत के लोकतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाज, और कितना एक्स्टीम है, मैं दुनिया में धोल पीट रहा हूं, कि हम मदर अप डेमोकरेसी हैं, और ये दुनिया में जाकर बता रहे हैं, नहींने हमारे देश में तर डेमोकरेसी हैं सा कुछ नहीं कि वो म भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रतिया विस्वात पड़ा कड़े का जो उनका सडियंत्र है मैं मानता हूँ कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता विशालता व्यापकता गहनता इन सब को भी जानने समझने के लिए आकर्शित होगी ऐसे इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूँ साथियों जब दोजार एक तारीकों मत्दान पूरा हुआ और चार तारीकों काउंटि इस बीच की चीजों को आप देखिए योजना बद तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने क्या भाशा बयान दिये जादे यहां इखटे होना यहां पहुंचना यहां करना कुछ लोग इस चीज़ को गंभी नहीं लेते हैं लेकिन यह बहुत गंभीर है आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनादर करते हो अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा माहोल बना दो कि बस आग लगा देंगे हर प्रकार जिन शब्दों का अर्थ यही निकलता है को उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था लगातार देश को गुमरा करने का प्रयास किया गया देश के लोकों को बाट्टे का प्रयास किया अरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि जादा से जादा लोकों को हम जोड़े तोड़ने के लिए नहीं होता है लेकिन हर प्रकार से कोशिज यही की गया साथियों मैं मानता हूँ कि 2024 के लोकसभाय के चुनाओ के जो नतीज़ है हर परामिटर से देखेंगे दुनिया ये मानती है और मानेगी कि ये एंडिये का महाविजय है और आपने देखा दो दिन कैसा चला जैसे हम तो हार चुके गए चारों कर भी दिख्चा था क्योंकि उनको अपने खार करताओं का मोरल हाई करने के लिए ऐसे कालपनी परेव ये करने पड़ रहे है और साथियों गडवंदन के इतिहास में अगर आपड़ों के हिसाब से देखें तो ये सबसे मजबुत गडवंदन की सरकार है लेकिन कोशिस है की गई कि इस विजय को स्विकार ने करना उसको पराजय के छाया में डुबो के रखना लेकिन उसके ऐसी चीजों की बालमृत्ति हो जाती है और हो भी गई लेकिन देशवासी जानते हैं कि नहम हारे थे नहम हारे है लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो व्यहवार रहा है वो हमारी वो पहचान बताता है कि हम विजय को पचाना जानते हैं हमारे समस्कार ऐसे हैं कि विजय की गोद में उन्माद पैदा नहीं होता है और नहीं पराजित लोगों के प्रती उपहास करने के हमारे समस्कार है हम विजय को भी पचाते हैं और पराजित का भी उपहास करने की विक्रूती हम नहीं पाते हैं हमारे समस्कार है अब किसी भी बालक को पूछो कि बें लोगसभा के चुनाओं के पहरे सरकार की इसकी थी तो काईगा NDA 24 के नतिजों के बाद सरकार की इसकी बनी NDA पर हारे कहां से भई पहले भी NDA थी आज भी NDA और कल भी NDA आप सोचिए दस साल बाद भी कॉंग्रेस सो के आकड़े को नहीं छूपाई और अगर मैं 14, 19 और 24 तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं कॉंग्रेस के तीन चुनाओं जोड़ हूं तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है उससे जानदा हमें इस चुनाओं में मिली है और मैं साब देख रहा हूं था क्यों ये इंडी वालों को अंदाज नहीं है बे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे अब तेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं साथियों इंडी अलाइंस वाले देश के सामान्य नागरिकों की जो समझ है आज भी वो उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए या समझना चाहते नहीं है भारत के सामान्य व्यक्ति की भी एक समझ है और जो जमीन से जुड़ा रहता है वो समझ को छूता है समझता है पैचानता है वो बहाँ नहीं है साथियों इन लोगों का जो बैवार रहा है चार तारिक के बाद मैं आशा करता था कि वे लोगतंतर का सम्मान करेंगे लेकिन उनके बहवार्च लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं इसके लिए मैं और इंतजार करना पड़ेगा और तो मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता हूँ और ये वो लोग हैं जो खुद की पार्टी के प्यम का अपमान करता है इसके निर्णों को फार देता हूँ खुद की पार्टी को विदेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी ये सारे दरशे आप देखें हैं अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों में से हम लोकतंत्र की मजबूति और जनता जमाद गरादन के परती आस्था इसको हम साथियों लोकतंत्र हमें सब का सम्मान करना सिखाती है विपक्ष में भी जो सांसजीत करके आए है मैं उनको भी बढ़ाई देता हूँ और मैं पिछले दस वर्ष में एक चीज़ मिस कर रहा था कि डिबेट पार्टिसिपेशन क्वालिटी अब डिबेट मैं मिस कर रहा हूँ लेकिन मैं आशा करता हूँ कब इस नया जो सदन बना है वो कमी मुझे खलेगी नहीं शायद हमारे साथी भी राष्ट हीद की नियत के साथ सदन में आएंगे और भले वो विपक्ष में बैठे होंगे लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है हमारे विपक्ष में राष्ट में थो हम सब एक ही दिशा में है राष्ट में हमारा कोई पक्ष विपक्ष नहीं है राष्ट में हमें 140 करोड है और मैं आशा करता हूँ कि वो राष्ट हीत की भावना को लेकर के सदन में आएंगे सदन को सम्रुद्ध भी देने में वे कुछ न कुछ योगदान करेंगे सथ्वे 24 का जनादेश एक बात को बार-बार मजबूती दे रहा है बार-बार मजबूती दे रहा है कि देश को आज के वातावरम है सिर्फ और सिर्फ एंडिये पर ही भरोसा है और जब इतना अतूट विश्वास है इतना भरोसा है तो स्वाबाविक है देश की अपेक्षाएं भी भड़ेगे और मैं इसे अच्छा मानता हूँ और हम सब का कर्तब भी मानता हूँ और इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए और मैंने पहली भी कहा था कि जो दस्वर्ष हमने काम किया है वो तो ट्रेलर है और वो मेरा चुनावी वाक्या नहीं था यह मेरा कमिट्मेंट है हमें और तेजी से और विस्तार से और तेज गटी से देश के आकांशाओं को पूर्ण करने में रत्ती भर्मी विलम नहीं करना है जनता जनारण चाहती है हम पहले से ज्यादा डिलीवर करें जनता चाहते हैं हम खुदी हमारे पुराने रकोर्ट तोड़े और मैं साथियों एक तरफ एंडिये रखो दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रखो तो मैं कहूंगा एंडिये न्यू इंडिया डेवलप इंडिया एस्पिरेशनल इंडिया और इसी केस इसी सपने और संकल्पों को पुरा करना ये हम सबका संकल्प भी हैं कमिट्मेंट भी हैं और हमारे पास रोड मैप भी है साथियों एंडिये ने हमेशा में करप्शन फ्री रिफाम ओरियेंटेट स्थीर सरकार देश को दी हैं जब जब हमें अवसर मिला हम लोगों ने काम किया हैं उसके सामने कॉंग्रेस नेच्रूत वाली यूपिये अब उन्होंने पुरानी अपनी छबी सुधार निकले नाम बदल दिया लेकिन पहचान गोटालों की है आए दिन गोटाले यही पहचान रही है और नाम बदलने के बावजुद भी देश उनके गोटालों को नहीं भुला है उनको नका रहा है और मैं कह सकता हूं साथियों इंडी एलाइंस वालों ने एक व्यक्ति का ओपोज करने के बन पॉइंट एजेंडा के कारण देश की जनता ने उनको ही ओपोजिशन में बिठा दिया है एंडी ए विक्सित भारत इस संकल्प को लेकर के चुनाओं में गया था देश के लिए सकारात्मक्ष सोच को लेकर के गया था देश की युवाश शक्ति के सामर्थे का समझ करके नए अवसरों को लेकर गये देश को आगे बढ़ने की बात लेकर के गया था जब कि हमारे सामने जो लोग पे भरम फैलाना जूट फैलाना यही गुमरा करने वाले काम यही करते रहेते हैं अब NDA और उनका कारण देखें इवन नामांकन में जाएंगे तो भी आपको देखेगा उनका चुनाव प्रचार उनका नामांकन हम लोगों का एक-एक दरश्य देखे लिए और उनका एक-एक दरश्य देखें कितना बड़ाता है हर चीज में उनका करेक्टर दिखाई देता है और क्या रहा फोटोगाप के लिए तो उनके एलाइंस गोशित कर दिया है लेकिन कितने ही राज्यों में वो आपस में लड़ते रहे हैं चुनावी जंग में एक दूसरे की पीट में चुरा बहुकते रहे हैं कभी उन्होंने कहां कि ये तो हमारे वैचारी के ऐलाइंस हैं वो विचार लेवल पर ठीक है बागी नीचे तो हमारा अपना हम तयार करेंगे और अब फिर वोनों ने कहां कि हम तो सीट के आदार पर एलाइंस करेंगे टोटल न भी करें ये भी खेल खेला और अभी अभी तो चुनाव कुनाव शुरू कर दिया याने मैंने बहुत पहले कहां था कि आप देख लेना चार जुन के बाद बिख्राव शुरू हो जाएगा और वो शुरू हो चुका है इसका मतलब ये हुआ कि वो सिर्फ पर सिर्फ सत्ता सुख के लिए एक दुसरे का साथ देने की कोशिश करते थे लेकिन उनमें उनका अगर स्वार्थ निश्चित होता तो तो साथ देना वरना नहीं देना ये करक्टर था साथियों ये लोग कितने ही बड़े चूठे बोलते रहे हैं और आप देखिए चुनाओ के समय है उन्होंने देश के सामाने नागरी को गुम्रा करने के लिए जो परचियां बाटी है कि ये देंगे और वो देंगे और टिकना देंगे फलाना देंगे दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि कॉंग्रेस के दफ्तरों पर लोग कतार लगा के खड़े हैं कि ये परची हैं एक लाग रुप्या कोहां है लाओ भई मांग रहे हैं लोग याने आपने जनता जनादन के आखों मत कैसान उनको ब्रमित किया कैसी आख में दूल जोग दी कि वो बेचारा समा निरागरी कि मान के चलता नहां भई चार जून के बाद रुप्या मिल जाएगा इसलिए उन जाके खड़ा रहे गया और अब इसको ध देश के गरीबों का अपमान है हमारे देश के सामानने नागरी को का अपमान है और कभी भी देश ऐसी हरकतों को न भूलता है नहीं कभी माप किये बिना माप को भी करता है साथियों हमारे लिए संतोस की बाद है कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहे हैं दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर लिकाला है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कबच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्परेशन पाता हुए है कि हाँ अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे से जो हो सकते हैं मैं हर अवसर का फाइदा उठाऊँगा तीन करोड गरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है जी कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालू है लेकर हम सफलता पुर्वक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुके हैं तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह यह भी हिम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरूरत पड़ी हैं और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सत्तर वर्ष के आउसे उपर के वेक्तियों को नागिलकों को पांच लाग रुके तक ईलाज के लिए मुफ्ति उलाज की गवस्ता मुद्रय उद्दा के तहत हमारे नौजवानों को कारोबार के लिए बिश्त लाग तक टेक उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी गवस्ता यह मैं समयता हूँ कि वाइदा हमारे पीसरे कारकाल की एक गारंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूँ लेकिन इन गारंटियों के प्रति हम कमिटेड है और उसे पूर्ण करने के लिए हम कोई कमी नहीं रखेंगे साथियों गडीब का ससक्तिकर और मिडल क्लास को सुवीधा यह हमारी प्रास्पिक का है क्योंकि मध्यंबर्ग अब इस देश का एक बहुत बड़ा चालक बढ़ा है भारत की ग्रोस स्टोरी में यह ऐसे ऐसे नए फोर्सिस में देख रहा हूँ जो हमारी बहुत बड़ी शक्ति बनने वाले हैं और इसलिए हम उसपर भी उतना ही मräल क्लास की बचत कैसे बढ़े, सेविंग कैसे बचे, बने उसके लिए, उसके कौलिटी ओफ लाइप के लिए हम क्या कर सकते हमारी योजणाओं का विस्तार कैसे किया जाए हमारे निती नियमों में बड़ला कैसे किया जाए उस पर भी हमाने जिवाले दिनों में कामतार देए साथियों पंचायद से पार्लामेंट तक हमारी नारी शक्ती की सक्रिय भागीदारी है यह हमारा कमिट्मेंट है और हमने हमारे पिछले कायरकाल में नारी शक्ती बंदन अधिनियम करके उस बात को हमने आगे बढ़ाया और वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारे सदन में बहुत बड़ी आजाद में हमारी माताए बहने देश का नेतृत्व करती भी दिखाई देगी इस पूरे चुलाओं में हम सबसे ज़्यादा महिला उमीदवारों को टिकर देने वाली पार्टी रहे हैं यह हमारा कमिट है हमारी महिला सांसदों को जो आशिरवाद देश की जिनता ने दिया है मैं इसके लिए विशेश रुठ्षूं का आपहर विखता करते हैं और साथियों आपने देखा होगा जी ट्वेंटी समीट में दुनिया के सामने एक विशेश लेकर करके हम बड़े आगरस से गए हैं और वो हैं एंपावर्मेंट अब विमेंट डेवलप्पेंट अब विमेंट इन सारी बातों कुछ हम परिशेट हैं हमने एक नया सिफ्ट किया है और हम जी ट्वेंटी समीट से भी इसको आगे बढ़ा रहे हैं विमेंट लेड डेवलप्मेंट एक बार हमारा इस प्रकार का कमिट्मेंट बनता है तो परिवर्तन बिल्कुल साब ने जराता है साथियों एंडिये का ये कारका बड़े फैसलों का है तेज विकास का है और अब हम समय घवाना नहीं चाहते कि हम पांच नंबर की इकोनामी से तीन नंबर की इकोनामी पर पहुंच रहे हैं और ये खाली पांच और तिन का अंकड़ा नहीं है उसके कारण जो अर्थववस्ता का गद बन जाता है वो सामान ने मानवी कि आशा अकांशाओं को पूरी करने के लिए सरलता बढ़ जाती है देश के लिए जो जरूत है वो आराम से पूरी करने का सामर्थ बन जाता है और इसलिए हम उस दिशा में बड़ी कोशिश करके आगे बढ़ना चाहते हैं राज्यों का सहयोग भी उसमें उतना ही मMrटवपो है और भारत के समिधान ने हमसे जिस प्रकार का दिशांदेश किया है कोोपरेटिव फैडरलिज्रिस्म का लेकिन मैंने उसमें आगर रखा है कॉमपेटिटिव कोपरेटिव फैडरलिस्म हमारे राज्यों के बीच में भी तंदुर स्पर्धा हो हम अच्छा करने की स्पर्धा करे और उस दिशा में हम आगे बढ़ना चाते हूँ हमने देखा है जब मैं कॉंपेटिटिव कॉपेटिव फैटरलिजम की बात करता हूँ आपने देखा G20 समीछ हम एक जगा पर कर सकते थे हम भी मालाई पहन करके फोटो निकल वा सकते थे लेकिन हिंदुस्तान के अनेक शहरों में दोसों से ज़्यादे मिटिंगे हुई और दुनिया भरके निती निल्धार जो कहें G20 देशों के और बागी भी पांच साथ देशों के वो हिंदुस्तान के कौने-कौने में गए है उनके देशों में जाकर भारत के विवित था भारत के विशालता इसकी चर्चा कर रहे है उनके लिए अस्षर है हमने तो दिल्ली आकर कि बापीश जाते थे पता ही ने था देश इतना बड़ा है तो यह अपनी एक टाकत का परिशे हुआ है हमने पुविड में देखा राज्यों के साथ कोपरेशन के साथ हमने जिस प्रकार से लड़ाई लड़ी और एक सुत्र में रहकर कि लड़ाई दल किसी का भी हो सरकार में लेकिन हमने इस काम को किया क्योंकि हमारा कोपरेटिव फेडरलिज्म के प्रतिक कमिट्मेंट है एस्पिरेशनल डिस्टिक एक ऐसा मोडल है गवर्नन्स का जिसमें राज्य भी उतना ही सकरियता से हमारे साथ जुड़े हुए है और दुनिया के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए गवर्नन्स का एक ऐसा मोडल प्रसूत हो रहा है जिसका आप तो के स्टेडी की रुप में दुनिया के एनिये की उलिपर स्टेडी करना चुरू की है अब उसको हम आगे बढ़ाते हुए एस्पिरेशनल ब्रॉक की तरब ले जा रहे है ताकि हमारे ग्रासूट लेवल पर भी जो बीक एरियाद है जहां सुभी धाए अभी सामान एवरेज से भी नीचे है उसको हम जल्दी से जल्दी उस टेट की एवरेज तक लाना चाहते है देश का रीजन कोई भी ख्षेत्र हो सरवांगे इन्विकास को लेकर घंचले साथियों गत दस वर्स बैह इंफ्रास्ट्रक्चर के ख्षेत्र बैह हमने एक बहुत बड़ा हैने सोचने में भी बढ़ लाव लाए जब इन पर तो लाई लाए वन्न हमारे देश में सोजा चलेगा यार बारे एक बार कर लो न उस साहरे में से बड़ाव ने है अब तो अच्छा ही चाहिए बड़ा ही चाहिए जल्दी से जल्दी पहुंचाने वाला चाहिए सामान ने मानवी के मन को हमने इस प्रेजिट भी किया है और पुर्शार्त करके हमने उस दिशा में काम किया है पांच साल में हमें गती शक्ती यह इस प्रकार के प्रेटफर्म पर जो काम किया है जो काम 6-6-8-8 मेने तक नहीं होता था वो आज 15-20 दिन में कर सकते हैं तक टेकनलोजी का उप्योग करके हम क्याम कर रहे है और यह जब होता है तो उसका मून फाइदा देश के नवजवानों के लिए रोजगार के अती अवसर बन जाते है उनके लिए जीवन में सिलेक्शन के लिए बहुत बड़ा दाइरा बढ़ जाता है और वो हमें सात्यों आज भारत दुनिया में विश्व के लिए एक नया मैनुफेक्रिन हब के रुप में उभर रहा है और जब हम मैनुफेक्रिन हब कह रहे हैं तब सिर्फ इलेक्रोनिक गूर्द या सर्विसिस के में बात नहीं कर रहा हूँ मैं फूट प्रोसेसिंग में भी आज दुनिया में हम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और वो भारत के किसानों को बहुत बढ़ी ताकत दे रहे हैं उसी प्रकार से स्पेश हो आर्टिफिशन इंट्रिजिस हो स्टार्ट अप्स की बात हो स्कील जॉब अफर्चुनिटी इस बात हो आज भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा बढ़ रहा है ये मेरा विश्वास है साथ क्यों मुद्रा योजना ड्रोन दीदी विश्व कर्मा योजना इसने भी नई संभावनाओं को जन्म दिया है साथ क्यों हमारी संस्कृती हमारी विरास्थ उसके प्रती हम जीतना ध्यान केंदित करेगे दुनिया के लिए आकरशन का केंदर बनेगा और इसलिए हम उन्दिशा में और मैं मानता हूँ भारत के लिए एक तूरिजा में एक ऐसा एवन्यू है जो गत सताथ भी में हमें कभी आक से लेकर के पीछे के सो साल में कहूँ ऐसा आफसर नहीं मिला है जैसा आने वाले पच्ची साल में मिलने वाला है दुनिया भारत की तरफ मुड़ने वाली है अब हमारा काम है इसके लिए आवश्यक व्रवस्ताओं को विक्सित करें हमारी विरासत के प्रतिहम हमारा परियटन का विकास करते हुए एक बिन बिन सिचुएशन का हम फाइदा उठाए और उसमें बहुत अधिक निवेश की संभावनाएं मैं देखता हूँ और यह ऐसा ख्षेतर है जितमें हर स्कर के लोग कमायता है गरिब से गरिब आदमी भी कमाता है और बड़ी-बड़ी होटल बाला भी कमाता है हर को इसमें कमाता है और हमने टूरिजम के हम बल देना चाहते है बहुत पोटेंशल है आज जो इंफ्रस्रेक्टर के ख्षेतर खुले है इसका फाइदा है एरवे हो, रेलवे हो हमारे एक्स्प्रेस वे हो यह हमारा याताद जितना बहतर हो और हमारा डिजिचल करेक्टिविटी का जो काम है यह इसके लिए एक बहुत बड़ा पोजिटिव ग्राउंड तैर कर रहा और जिसका फाइदा मिलने वाला है और जो वोकल फॉर लोकल और रीजनल टूरिजम इसको एक बल देने का काम है साथ्यो अब दुनिया एक नए यूग में प्रवेश रही है जिस समय और जोगिक रांती हुई उस समय हम गुलामी के दौर से गुजर रहे हुए तो और जोगिक रांती का जितना फाइदा लेना चाहिए हम नहीं ले पाई है अब एक नया यूग शुरू हो रहा है हरित यूग ग्रीन एरा भारत के पांस बहुत संभावना है इसका नित्रुत हो करने की और हम इसके लिए आने वाले दिनों में ग्रीन हैड्रोजन की बात हो ग्रीन एनर्जी हो या ग्रीन जॉब्स हो या ग्रीन मोबिलिटी हो इन सारे विश्यों को हम इतनी तेजी से आगे बढ़ाना चाहते हैं ताकि इस हरीत यूग का नेत्रुत्वा दुनिया में भारत का सामर्त है सिद्ध कर दें यह हम चाहते साथ यह इसी सिल्सेले में इस पांच जून को जब परियावरान दिवस था चार जून को नतिज़ें आ गए थे तो उसी दिन मेरे मन में एक विचारा है कि कारकम पांच जून को हमने आरम किया एक पैड मा के नाम हर किसी को मा के प्रति सर्दा होती और मैं भी देश वासियों को कहूंगा कि आने वाले समय में कभी आपकी माताजी का जन्म दिन हो क्या कोई और सुब दिन हो अपनी मा के नाम पर एक पैड लगाईए और मा जिवीध है तो साथ लेकर जाईए उनकी फोटो आप सोशल मीडिया में अपलोड कीजिए और मा नहीं है उनकी फोटो रख करके एक पैड लगाईए और वो अपनी मा का भी सम्मान होगा और धर्ती मा के सेवा होगी हम इन दो माता होगे सेवा करें साथियों NDA अब भारत आइसोलेशन में नहीं जी सकता वैश्विक परिवेश्वें भारत की भूमी का दिनो दिन भहुत बढ़ती चली जा रही है 2014 में जब NDA की सरकार बनी पूरे विश्व में उसी एक पल से एक नया जिग्यासा प्यादा हुई थोड़ी आशा के संकेत उनको नजर आने लगे और फिर उस बढ़लाव बहुत बढ़ा तेजी से आया और पिछले दस वरस में भारत ने जिन कामों को बढ़ लिया है आज भारत की छबी विश्व बंधु की बन चुकी है दोस्तों विश्व हमें एक बंधु के रुपे स्विकार कर रहा है और जब दुनिया हमें विश्व बंधु के रुपे स्विकारती है तो हमारी बैस्विक जिम्मेवादियों को भी हमने हमारे आने वाले रोड मैप में महत्वत देना ही होगा और भारत की सफल बिदेशनिती ने अच्छे परणाम भी दी है हमने हर संकट को उस प्रकार से हैंडल किया जिस प्रकार से मानवी मुल्यों को हमने प्रात्विक्ता दी उसका परणाम है कि सामान ने मानवी के मन में इस विश्व बंधु वाला भाव बहुत मजबुत हुआ और भारत का सेवा भाव का जो करेक्टर है उसको विश्व ने पहचाना है चाई उक्रेन का संकट हो चाई अफगानित का संकट हो हर हमारे लोगों को बचाना हो हमने किसी भी इक में हमने कोई कमी नहीं रखी है और साथियों ये समता की कारण भारत में निवेश की संभावना बहुत बढ़ने वाली है मैं राज्यों से भी कहूंगा कि आप प्रगति सिल नितियां बनाकर रेडी रहे है विश्व आज आपके आंगन पे दरवाजे पर दसक दे रहा है और जो राज्य जानदा पस्ट नितियों के साथ आएगा जो राज्य उन कम्पनियां भी देश याने वाले लोगों को ठीक से हैंडल करेगा उसको बेनिफिट मिलने ही वाला है और भारत ने जो नीतिया बनाई है भारत ने जो वातारों बनाया है उसका लाब भारत के हर राज्य को मिलना चाहिए और उद्धिशा में हम तेजी से काम करना चाहते हैं साथ्यों हमने G20 समिट में देखा है दुनिया का भारत के प्रती नजर्य बढ़ला है जो लोग इन चीजों को माईलूट ले देखते होगा उनको पता होगा कि G20 एक प्रकार से कई संकटों से गुजर रहा था उतार चड़ाव आते रहते थे विखराव भी नजर आ रहा था लेकिन भारत में G20 आने के बाद नए प्राण से भर गया है नया सामर्थ आ गया है और ये भारत की ताकत है को उसने पुरे विश्व को जोड़ने में G20 के माद्यम से बहुत बड़ा काम किया है और उसके इन द जिनों भी ये जो परिणाम आये इसके बाद मेरा काफी समय विदेश के सरकारों से फोन अभिलेंदर स्विकार करें में गया है और शायद में जेना 14 में 19 में भी ऐसा अनुभव नहीं था जितना इस बाहर फ्लो है दुनिया के करीब-करीब आप नाम ले उसने भारत को सु हमारा जाकत है उसका परिचे करवा रहा है और उसके कार में मांता हूं कि बीश्व में हमारा संमान और साध-छाथ भारत में निवेश्ट ये दोनों संभावनाएं बढ़ रही है साथ जो हमारे संभिधान का पच्चतरवा बर्ष है हम चाहते हैं कि संभिधान हमारे संभावने संस्ताओं का सरोक्षन बर्ष इसके मातर के लिए है ऐसा नहीं कोई अदालत में धाराओं का उप्योग करके काम करने के लिए नहीं है ये एक हमारी भावना है हमारा स्पिरिट है और हमें इस पच्चतर साल को ऐसे मनाना है ताकि हम संभिधान के स्पिरिट को जन जन तक पहुँचाएं हर जन को संभिधान की जो भावना है चत्रपति सिवाजी महाराथ के राज्जाभिषेक के 350 वर्स के उत्सों में देश आज़रंगा हुआ है और हम हमारे लिए सबसे बड़ी प्रेणा है जो दुस्मे राश्ट्र प्रफ़म की भावना है चत्रपति सिवाजी महाराथ को याद करते ही राष्ट प्रफम की भावना हमें मजबूती देती हैं और इसलिए हम देश में इसी एजेंडर को आगे रखते हुए और जब इसी समय ये साड़े तिन सो जाल का परवाया है तो हम हमें अपनी पॉलिशी और परफॉर्फॉर्मंस और सामान्य मानवी का जीवन बहतर करना है उसमें जरा भी बिलम नहीं करना है साथियों विकास की सारी तैयारियां रोड मैप लेकर को हम चलेंगे ही चल रहे हैं लेकिन साथ साथ हम नए नए सांसद आये हैं कुछ पुराने सांसद है कोई ज़्यादा अनुभवी सांसद भी है आप देखते हैं कि इन दिनों पिछले दो दिन से आप टीवी पर देखते होंगे एक भी सच्चा ही मुझी उसमें नजर नहीं आई कोई ये कह रहा है कोई वो कह रहा है सब मैंने कहा वह जरा पूछो थे जानकरी लाते कहां से गभगोले चला रहे किसी के खाते में कुछ भी डाल करके चल रहा है मतलब ये थोड़े दिन क्योंकि दस साल से ऐसे उसर नहीं मिले है तो शायद यह उबाव ज़रा ज़्यादा रहेगा लेकिन आप मान के चलिए जी ऐसे लोग कोई पहुँचेंगे बस आप मेरा अच्छा सबन्द है मंत्री में आपका नमबर कर सकता हुआ हमें भी पता नहीं होता है हो सकता है मिनिस्टर बनने का ही रास्ता होगा तो हम भी गलती से उसका हाथ पकड़ लेते हैं और पता नहीं किस खाई में डुबो देता है कभी कभी तो साइद आप तो टेक्नलोलोजी ऐसी हैं कि हो सकता है मेरे सिगनेचर से कोई लीष बाढ निकल जाए कि ये मंत्री बन गए हो सकता है कोई बुद्धिमान डिपांट्मेंट भी बाढ दे तो आज का कई लोग सरकार बनाने में लगे हुए है मंत्री पद बाढ रहे हैं पद बाढ रहे हैं व्यवस्ता बाढ रहे हैं मैं आपसे आगरपुरो कहता हूँ और जो मोदी को जानते हैं ये सारे प्रयास निरर्फक है वे आप भी किसे घप फोर आजाए तो दस पर वेरिफाइ कीजिए कि जिसे फोन किया है वो सचमुच में ऑथोरिटी है अदरबाइस कोई भी कहा भाई आपको नाम हो गया है सुवे परिवार को बुला दीजिए शबस हमारों में आना है भो गया तो ऐसी गब बाजी करने वाली एक बहुत बड़ी फोज रहती है कुछ लोग आदतन करते रहते हैं कुछ लोग मजगाती लेकर और कुछ लोग बदिराद्य से करते हैं मेरा सभी सांसदों से आग रहा है कि हम इन सारे सडियंत्रों का शिकार न बनें दूसरा हमारे जो हिंडी अलाइंस वालों ने इस चुनाओ में फेक न्यूज में एक्स्परटाइज कर लिया है डबल पीएचरी कर लिया है उन्होंने वो शायद इसका भरपुरूप्यों करेंगे हम कृपा करके इन चीजों से दूर रहें अफ़ाओं से दूर रहें यह जो टीम बैठी है वो अनुभवी टीम है मुझे भी सही सला देने वाली टीम है और इसलिए टीम मिल करके बहुत सही निर्णे करने वाली है कृपा करके ब्रेकिंग जो इससी के अधार पर देश चलेगा नहीं यह मान के चलिए साथियों विक्षित भारत का संकल पर लेकर करके हम चले है तीन नंबर की इकनोमी पहुँच रहा मैं जानता हूँ निश्चित रोड में अपके साथ उसको अमपार करने वाले हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरा पल-पल देश के नाम है मेरा पल-पल आप लोगों के नाम है मैं 24 by 7 अवेलेबल हूँ हमें मिलकर के देश को आगे बढ़ाना है फिर से एक बार आप लोगों ने मुझ पर जो विश्वास जताया है जो प्यार दिखाया है और जो समर्थन दिया है वाकई मैं मानता हूँ भरत के लोगतंतर के एक बहुत बड़ी ताकत है मैं जीतना आपका आप हर वेक्तिकर उतना कम और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपकी आशा आप एक्षाओं को पूरी करने में परिश्रम करने में कोई कमी नहीं रखोंगा मेरे लिए जन्मा सिर्फ और सरफ वन लाइफ वन मिशन और वो है मेरी भारत माता यह मिशन है एक सो चालीस करोर देश्वास्यों के सपनों को पूरा करने के लिए खब जाना यह मिशन है एक सो चालीस करोर देश्वास्यों को हजार साल की मुसिबतों से जो गुजरी हुई पीड़ी दर पीड़ी है उसे मुक्ति दिला करके सम्मान के साथ भिश्वम है मेरा हर देश्वासी दुनिया उसे देखे तो उसका मन कर जाए काश यह हिंदुस्तान का है उसका मन लाला ही धोना चाहिए हिंदुस्तान ही है अरे यहां जरा हाथ में लालू कुछ एनर्जी मुझे भी आ जाए मैं देश को ही सुचाए पर ले जाना चाहिए और साथ यो मुझे पक्का भिश्वास से आपका साथ आपका सयोग आपका आनुभव बहुत बड़े परणामों की संभावना लेकर के आया है लोग सभा का इगठन उन सभी आकांचाओं को पूरा करेगा मैं फिर एक बार आप सब का रदय से बहुत बहुत धन्यवाज करता हूँ आप सब का रदय से बहुत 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 जो NDA के साथी स्वागत करना चाहते है और बाकी भी जो फिर पार्टी के वरिशनेता भी स्वागत करना चाहते वो आगए आ सकते हैं NDA के वरिशनेता रश्टफधी वहोन कि और भी इसके बाद जाएंगे तो NDA के साथी तमी लड़ो आँ़ा लैं dips यहाँ जो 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 एक अगे वरिश नेता जो स्वागत के लिए आए वो एक आगे देरे देरे जा सकते हैं तो एंडिये संसदिये दल की बैठक में एतिहासिक निरनाई ये एतिहासिक बैठक है और प्रधान मंतरी के तावर पर चुना गया है एंडिये संसदिये दल का नेता चुना गया है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को तो एक बार फिर से तीसरी बार लगातार देश की बागदोर समाजने जा रहे हैं नरेंद्र मोदी और ये एतिहासिक पल है जब जब सभी